प्रिवियस लेक्चर नमबर 3 का हमारा एक लाउस टॉपिक है ट्रेट डिसकाउंट और कैश डिसकाउंट का उसमें हमने कंप्लीशन के दौरान लास्ट में हमारा ट्रेट डिसकाउंट और कैश डिसकाउंट ये टॉपिक हमारा चल रहा था और ट्रेट डिसकाउंट का एंड वाला पोर्शन थोड़ा सा हमारा मिस हो गया था विडियो में तो उसको आज कंप्लीट करेंगे by the way आपके जो पिछले वीडियो पर रिव्यूज थे काफी अच्छा लगा like the same way आपको कोई भी doubt रहता है कुछ भी रहता है आप comment box में पूछ सकते हैं even उसकी descriptions दी गई है नीचे वहाँ पे जाकर आपको कोई भी चीज के बारे में इसके MCQs regarding है किसी भी चीज के recording आपको problem आती है या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं और rest of the things कहीं बच्छों के questions रहते हैं कि sir हमारा syllabus complete हो जाएगा हमारा ये इमारा वो तो by any way आपका syllabus complete कर दिया जाएगा एक बच्चे की query थी sir 30 minute का lecture की जगा एक गंटे का lecture लिया कीजिए तो हम 30-30 minutes के 2 lecture cover करके आपको एक और की practice provide कर रहे हैं हम कोशिश करेंगे एक दिन में ही आपको 2-2 classes provide की जाए but one hour का lecture थोड़ा सा boring lecture जला जाता है अदरवाइस हमें कोई issue नहीं है एक गंटे की lecture बनाने में भी rest of the things हम बात करते हैं part of the studies में हमारा जो कल का topic था cash discount and trade discount मैंने आपको इसके common points लिखवाये थे कि cash discount is a real discount cash discount हमारा एक real discount है but trade discount is a fake discount cash discount की accounting treatment होती है accounting treatment होती है in the books of accounts but trade discount की accounting treatment नहीं होती यह discount immediate payment in cash immediate payment in cash करने पर यह discount मिलता है और trade discounts सिर्फ और सिर्फ कस्टमर को attract सिर्फ attract तू कस्टमर करने के लिए यह बनता है इस पर at the end में एक छोटी सी एक्जामपल लेना चाहता था कि अगर अगर आप किसी ऐसे शोरूम में चले जाए जहां पर लिखा होगा अगरा सेल 50% प्लस 50% तो इट इस नॉट कंक्लूड इट अज हंडर परसंट इसको हम अंडर परसंट कंक्लूड नहीं करते हैं यह कौन सा इन परसंट य होटा है जो केटलोग परिस होता है जो आप कोई भी ब्रसंट खूते है तो उसके ओपर जो स्टिकर सह लगा होता है उसके ओपर प्राइस होता एट कैटलोग प्राइस लिखा होता तो पहले इसमें से 50 परसंट का ट्रेड डिसकाउंट निकलेगा तो इस पर 50 परसंट लगेगा ट्रेड डिसकाउंट जो सेकेंड 50 परसंट है तो इक्वलेंक टुकितना बचता है 500 तो पेमेंट अमांट कैश जो पे की जाएगी या रसीव की जाएगी तो दिस इस देखाहूंट के लिए परसंट करते हैं कि अगर आपका ट्रेड डिसकाउंट दोनों ट्रेड डिसकाउंट है तो दोनों की ही accounting treatment नहीं होगी हम मानकर यही चलेंगे कि ये समान था ही कितने का 500 का और पैसे भी कितने दिये हैं, 500 ही दिये हैं तो इसलिए इस calculation का mathematical part होगा लेकिन accounting treatment में कोई भी part नहीं होगा इसलिए कहा जाता है कि cash discount की accounting treatment होती है, लेकिन trade discount की accounting treatment सकते हैं no accounting treatment इसको इसमें आप कह सकते हैं कि accounting treatment must be the part of books of accounts बलब books of accounts sorry cash discount must be the part of books of accounts तो books of accounts में हम इसको record करेंगे ही करेंगे इसका basic meaning क्या है आप immediate cash payment कर दो आपको हम कुछ ना कुछ discount और दे देंगे that discount is known as what cash discount लेकिन ये discount चाहे आप मेरे को payment in cash करो चाहे आप payment मेरे से उदार कर जाओ ये discount तो आपको मिलेगा ही मिलेगा this kind of discount is known as trade discount तो finally हमारा ये discount का topic complete होता यहां पर अब हमारा जो topic है आज का that is accounting concepts हमारे जो concepts हैं उसमें हमारा सबसे पहला concept हम पढ़ चुके हैं उसको आज revise करेंगे पिछले concept को और उसके बाद हम बात करेंगे बाकी के अधर concepts की हमने जो concept पढ़ा है वो concept पढ़ा है business entity BUSIN AWS entity concept हमने पढ़ा है business entity concept इसमें हमने बोला था आप कि business is different and distinct from its owner कहने का मतलब business अलग है businessman अलग है हमने जो accounting करनी है वो business की करनी है this is known as business entity concept short form में यह businessman है और यह मेरा एक business है यह जो मेरा business है यह businessman दोनों अलग अलग है मुझे accounting जो है किस ही करनी है business की करनी है accounting जो करनी है वो किस की करनी है business की करनी है second concept मेरा आता है periodicity periodicity concept को हम accounting कॉंक्तिंग की यहां पर मतलब क्या है कितनी देर के बाद accounting की जाएगे मैंने business start-up किया है मैंने business start-up किया है let's suppose एक April 2009 में तो आज आ गई 31 12 2020 तो क्या मुझे अभी तक मैं accounting ना करूं चल जाएगा तो so it is not so sure क्योंकि पुराने transactions को साथ साथ में cover up करने के लिए एक concept आया accounting period concept इसने कह दिया कि आपको जो accounting करनी है वो for the period of one year करनी है one year करनी है that one year that one year may be financial calendar कैलेंड़ और फैस्टीव तो फैस्टीव फैस्टीव का मतलब festival लाइक दीवाली तो दीवाली बेसाखी तो बेसाखी आप उस तरह से भी अगर accounting करना चाहें तो कर सकते हैं इसका मतलब अगर एक अपरल को शुरू हो रहा है financial year एक अपरल को शुरू हो रहा है financial year तो यह year कब खतम होगा 31 March 2010 को तो मुझे इस period की accounting जो है वो करनी है पहले फिर next की फिर next की फिर next की ऐसे ऐसे कहने का मतलब accounting period concept यह कहता है कि मुझे जो period accounts के अंदर calculate करना है that is for one year and that one year may be financial year may be calendar year may be festival to festival और calendar year का मतलब as you all know एक January से आपका calendar शुरू होता है और 31 March को आपका calendar खतम हो रहा है अच्छा question यहां से एक MCQ बनता है वो क्या बनता है 09 to 010 is a financial year is a calendar year तो सर यहां तो ना ही दिया गया है December, January ना ही दिया गया है April तो आपने अगर इन दोनों चीज़ों में दिखा है होगा तो यह April से शुरू होगा तो 2009 आ रहा है March में खतम हो रहा है इसलिए 2010 आ रहा है It means it is a financial year क्यूं? क्यूंकि calendar year आपके घर का जो calendar है वो 2009 का होगा तो पूरा 2009 का ही होगा अगर 2010 का है तो 2010 का ही अब यह रिसेंटली बीसो इकिस के हैं तो बीसो इकिस के ही होंगे उसके अंदर टर्म्स मतलब January to December लेकिन अगर एक साल पिछला हो एक साल यह हो तो उसको हम कौन सा year कहेंगे financial year क्यूंकि financial year हमारा एक April से शुरू होता है और next year के 30 March में कतम होता है इसलिए जब भी इस तरह का form दिया गया हो तो it is a financial year ओके period concept के बाद हमारा next concept आता है money measurement concept money measurement concept money measurement concept का simple meaning है जो भी transactions जो भी transactions TXN means transaction जो भी transactions money में measure नहीं होंगी money में measure नहीं होंगी उन transactions को business के अंदर record नहीं किया जाएगा record नहीं किया जाएगा मतलब कहने का जो transactions money में measure हो जाएगी measure हो जाएगी measure हो जाएगी उनको record किया जाएगा और जो transaction money में measure नहीं होंगी measure नहीं होंगी उनको books of accounts में record भी नहीं किया जाएगा example के तोर बर जितनी भी social transactions होती है आप किसी गरीब person को देखते हो उसको lift देकर उसके घर छोड़ाते हो क्योंकि उसके पास convenience नहीं है घर जाने का और वो मजबूर है उसको आप किसी तरह से help कर देते हो आप किसी को food provide करते हो on the path लेकिन अब food provide किया आपने उस food को purchase किया उस food को purchase करने पर आपके 10 रुपे लगे that is considerable as a money measurement उसमें आप money में calculate कर सकते हो तो that should be recorded in the books of accounts अगर आप confused हो रहें इस बात में तो द्यान से सुलिए कहने का मतलब यह है कि अगर आप किसी poor person को sentimental, psychologically आप किसी की help करते हैं आप किसी को road cross करवाते हैं आप किसी को घर तक छोड़ने जाते हैं आप किसी कोई भी तरह से help करते हैं तो that all are related to your sentiment, psychological, etc तो वो चीज़ें हमारी money में measure नहीं की जा सकती लेकिन अगर आप किसी poor person को food provide करते हैं वो food आपने purchase किया है let it be 40 rupees का या 50 rupees का that 40-50 is measurable in money so hence it can be recorded in the form of donation in the form of charity, in the form of etc बट कहने का मतलब यह है कि इसको money में अगर हम measure कर सकते हैं transaction को तो वो record होगी ही होगी लेकिन अगर कोई transaction है उसको हम money में measure नहीं कर सकते तो उसको हम record भी नहीं करते this is known as money measurement concept next part है हमारा fourth next concept है sorry next concept हमारा आजाता है going concern concept going concern concept अब going concern concept का क्या मतलब है दिखिए going concern concept कहता है मैं अपने बिजनस में ये approach लेकर चलूँगा मैं अपने बिजनस में ये approach लेकर चलूँगा कि मेरा बिजनस continuous है चलता रहेगा क्यूं क्यूंकि भई आपको साल के end में अगर किसी से पैसे लेने बकाया है तो आप उसको क्या ना mention करोगे हमने पीछे पढ़ा है accrued incomes अगर आपने किसी को पैसे देने बकाया है देने बकाया है तो outstanding expense तो ये items आप साल के end में अपनी books में रखते हो क्यूं क्यूंकि आपको पता है आपने अगले साल भी काम करना अगर आपने अगले साल काम नहीं करना होगा तो आपकी outstanding ये accrued कहां से मिलेंगे आपको हम business में ये approach लेकर चलते हैं कि हमारा जो business है वो continuous रहेगा मतलब going रहेगा सर क्या ऐसा हो सकता है किसी साल business ना चले दो साल का बीच में gap आजाए फिर उसके बाद continuous करना होगा तो हो सकता है कि बीच में क्या आजाए gap आजाए वो कैसे suppose ये factory थी चल रही थी चल रही थी चल रही थी आग लग गई यहाँ पर क्या लग गई आग लग गई fire 70% 70% factory जो है वो क्या हो गई जल गई मैं यहाँ लिख देता हूँ 70% factory जल गई अब आपका unit 70% destroy हो गया तो वहाँ पर factory कहा चल पाएगी let it be इसकी repair renovation में 2 साल लग गई तो आपका 2 साल के लिए going concern खत्रे में चला गया 2 साल के लिए आपका going concern कहा चला गया खत्रे में चला गया और यह चीज़ कि अब आपका going concern किसमें है खत्रे में है इसी को दिखाने के लिए आपको fifth concept करना पड़ेगा जिसका नाम है full disclosure हमारी accountancy कहती है कि अगर कोई भी जरूरी चीज़ material चीज़ कोई भी जरूरी चीज़ आप accounting books में नहीं दिखा सकते accounting books में नहीं दिखा सकते तो उसका disclosure देना आपको जरूरी है कहां पर that is annexed notes में annexed note means आपकी let it be wait for a while यह आपकी एक supposed to be financial statements है आपने इसके अंदर सारी accounting record किये है इसके साथ आपको दो चार pages और जोडने पड़ेंगे that are known as annexed notes यह तो बड़े-बड़े books हैं तो आपको समझ clearly हो रही है नहीं हो रही पर let's suppose यह 4-5 pages है यह मेरी financial statement की books है मैं इसके साथ यह 4-5 pages annexed करता हूँ जोडता हूँ जिसका नाम क्या है notes to accounts इस notes to accounts के अंदर मैं अपना full disclosure दूँगा कि मेरा अब 2 साल के लिए आने वाले 2 साल के लिए मेरा जो business का going concern approach है isn't danger क्यों danger में? क्योंकि 70% of the plant is damaged due to the fire तो यह चीज़े मुझे कहां disclose करनी है? next notes के अंदर that topic is known as full disclosure तो full disclosure देने का क्या मतलब है? full disclosure का मतलब है जो भी material items हम अपनी financial statement के अंदर represent नहीं कर सके due to उसका non-economic nature होने की कारण non-economic मतलब money में वेजर नहीं हो पाया at that time तो उसको हम कहांपर disclose कर रहे है? full disclosure के अंदर तो thereafter हमारा full disclosure भी होता है इसके बाद हमारा next topic आता है materiality next topic आता है materiality मैंने अभी word use किया है material कि जो material transactions है material मतलब important कह सकते हो जरूरी कह सकते हो significant कह सकते हो लेकिन material का मतलब यहां पर जो है specific meaning वो क्या है material transaction transaction मतलब material transaction business में लेंदेन होता है दो persons के बीच में कोई ना कोई लेंदेन हुआ होगा अगर ये business अगर ये business की worth crores में है इस business की worth crores में है इस business की worth crores में है then क्या होगा इन्होंने एक transaction की है suppose to be calculator purchase किया है calculator purchase किया है भाई ये calculator की value कितनी है let's suppose 1,000 रुपीज इसकी value है 1,000 रुपीज इनकी value है अब मुझे बताओ calculator का use more than one year है casually तो more than one year ही होता अगर अच्छा calculator आप use करते हैं तो अगर उसमें self अगरा डाला पड़े तो that is secondary issue but most of the cases में आप कह सकते हैं calculator का use more than one year है आप कहते हो सर कोई भी है अगर आप चीज खरीद रहे हो उसका use more than one year है तो वो हमारा क्या बन जाता है asset अब मैं 1,000 रुपे का अपनी books में asset show करूँगा तो materiality concept कहता है कि अगर item का amount या item की transaction की value इतनी relevant नहीं है इतनी material नहीं है तो उसमें accounting standards को use करने की जरूरत भी नहीं है आप अपनी मर्जी से उसको treat कर सकते हैं समझारी बात की materiality कहती है कि अगर इस transaction की value इतनी जादा material नहीं है तो आपको accounting standards को follow करने की जरूरत नहीं है अगर आप accounting standards को follow नहीं करोगे तो आप अपनी मर्जी से उसको treat कर सकते हैं जहां आपको उसका relevant part लगता है मतलब कहने का कि मैं इसको asset ना मानकर सीधा खर्चे में डाल दूँ कि मेरा 1000 रुपया क्या हो गया है खर्चा हो गया है ये मैंने अपनी मर्जी से डाला है कि 1000 क्या हो गया है खर्चा हो गया है लेकिन इसकी property कहती है कि अगर कोई भी item हम purchase करते है जिसका benefit हमें more than one year मिलता है तो उसको हम क्या कहते है asset कहते है लेकिन हम उस asset को treat ना करने की बजाए expense में treat कर रहे है अपनी वर्जी से accounting standard को fulfill ना करते हुए तो ये concept हमें कौन सा concept समझाता है materiality concept materiality materiality concept ये कहता है कि material transaction को तो हम accounting standards के मकताबिक ही treat करेंगे अगर उसको asset कहा गया तो asset ही मानेंगे उसको liability माना गया liability expense है तो expense income है तो income whatever it may be उसको ऐसे ही treat किया जाएगा लेकिन अगर that transaction is not so material to the business वो इतनी ज़्यादा material नहीं है उसकी value इतनी ज़्यादा material नहीं है तो हम उसको अपनी मर्जी से भी treatment कर सकते है hope so you can get कि materiality concept क्या है thereafter इसके बाद हम बात करेंगे cost concept की cost concept और cost concept के just बाद मैं बात करूँगा prudence की prudence concept even maximum बच्चों ने classes पहले भी अगर ली होगी तो उनको prudence concept नहीं बढ़ाया होगा उनको prudence का नाम पढ़ाया होगा जिसका नाम क्या है इसको इसको prudence क्यों कहते हैं वो बाद में बात करेंगे पहले हम आते हैं cost concept पर cost concept कहता है कि हमने purchase price पर उसको record करना है let's suppose हमने 1000 पर की कोई item खरीदी तो हम उसको अपनी books में कितने की record करेंगे 1000 की तो sir इसमें क्या निया है निया इसमें ये है कि sir मैं गर में आके ये बोड़ रहा हूँ कि ममा 2000 की चीज थी मैं 1000 में खरीद के लिए आया अब question arise होता है कि इसको 2000 में record करें या 1000 में record करें तो हमारा cost concept कहता है जितने की खरीदी जितने की हमें वो पढ़ रही है हम उतने की उसको record करेंगे sir purchase price 1000 रुपया उसको घर लाने का खर्चा 100 रुपया carriage दे दिया तो हमें वो 1100 की पड़ी हम उसको कितने की record करेंगे 1100 रुपय की record करेंगे कहने का मतलब यह है कि हमें cost of acquisition उसको acquire करने के लिए कितना पैसा खर्च करना पड़ा है that cost of acquisition can be recorded in the books of accounts लेकिन वो value 2000 की थी वो चीज 8000 की थी वो चीज 500 की थी that are just irrelevant वो irrelevant है इसलिए हम उसको किस पर record कर रहे हैं cost concept के basis पर cost of acquisition पर next बात आज़ती हमारी prudence concept क्या कहता है अब cost के अंदर एक चीज है छोटी सी cost concept के अंदर एक चीज है वो क्या है cost concept कहता है अगर कोई stock आपके पास पड़ा है अगर कोई stock आपके पास पड़ा है आपने वो stock खरीद रखा है 50,000 रुपे का let's suppose बट उसकी आज की fair market value fair market value रह गई है 45,000 तो भाई cost concept ने क्या कहा cost concept ने क्या कहा कि वह पचाजार का अगर खरीद है तो अपने cost of acquisition मुझे 50,000 बढ़ी है तो मैं उसको कितने में record करूँगा 50,000 में लेकिन future में तो गाटा दिख रहा है future में क्या दिख रहा है गाटा दिख रहा है fair market value उसकी कितने ही आ रही है 45,000 आ रही है यह जो 5000 का हमें anticipated loss दिख रहा है का अ कंजर्वेटीजम concept ने कहा कि इस 5000 के loss को आज ही record कर लो और एंटी सिपेटिड losses all anticipated losses को record करना है record करना है ऐसा किस concept ने कहा conservatism ने कहा कि all anticipated losses को record करना है लेकिन all anticipated profits है अगर profits हैं अगर तो उसको record नहीं करना उसको record नहीं करना all anticipated losses should be recorded but all anticipated profits और gain shall not be recorded record नहीं करेंगे तो कहने का मतलब है अगर सर इसकी fair market value 55,000 हो जाती तो फिर हमें इससे कोई लेना देना नहीं था हम उसको कितने पर रखेंगे 50,000 पर रखेंगे लेकिन अगर उसकी fair market value कितनी हो गई 45,000 हो गई तो हम cost concept को overcome कर देंगे किसके साथ conservatism के साथ कि अब वो 50 नहीं रहा अब वो कितना रह गया 45,000 क्योंकि conservatism कहता है कि future में अगर losses होने वाले हैं तो उसको record कर लो इसको कहते हैं इस पूरे concept को कहते हैं to play to play safe मतलब to play safe means prudence to play safe means prudence मतलब safe चलना है safe कैसे चलना है अगर नुकसान होने वाला उसको पहले record कर लो कि हम अगय आगय नुकसान हो भी जाए तो हमें ज़्यादा फरक ना पड़े लेकिन अगर फायदा होने वाला तो जब मर्जी हो हमें तो खुशी है हमारा फायदा होना इसलिए हम क्या गर रहे हैं अपने आपको safe रख रहे हैं तो to play safe means prudence और basically doctrine of prudence ये एक principle है इसी principle पर work करता है conservatism concept doctrine of prudence is a principle इस principle पर work करता है conservatism concept इसी लिए इस concept का नाम पड़ा था prudence concept इसी लिए conservatism को हम क्या बोलते हैं prudence concept अब हमारा next concept है एक छोटा सा concept ले ले लेते हैं consistency ले ले लेते हैं ऐसे तो आपके भी हमारे पास actual concept बचा है dual aspect बचा है अब अभी consistency को ले रहो हूँ मैं consistency concept consistency का meaning होता है consistently मतलब जो accounting policy procedure concept हम follow कर रहे हैं हर साल every year हम वही follow करेंगे हर साल हम वही follow करेंगे this is known as what consistency consistency means एक आगरता हम एक जैसा ही policy procedure concepts कोई भी accounting के methods होंगे हम एक जैसे ही follow करेंगे हम बीच में change नहीं करेंगे ऐसा कुन सा concept कहता है consistency concept कहता है और consistency concept के अंदर कहता है कि अगर हम हर साल एक ही method को follow कर रहे हैं अगर किसी साल change करना पड़ गया तो अगर change करना पड़ा तो फिर हम इसको कहां दिखाएंगे अभी पड़ा full disclosure इस चीज को भी हम कहां दिखाएंगे full disclosure के अंदर दिखाएंगे तो this is all what consistency concept बागी concept हम कल discuss करेंगे thank you so much करेंगे जाओे景 हम एता है